आज हम बना रहे हैं आम बासुंदी। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो कप दूध डाला है और गैस की आँच मैंने मध्यम आँच पर यानी मीडियम फ्लेम पर रखी है और इसे एक चम्मच की सहायता से कंटिन्यूस इस तरीके से हिलाते जा रही हूँ। दूध को एक चौथाई तक जला देना है, यानी तीन चौथाई दूध रहना चाहिए दो कप दूध में। और इसे कंटिन्यूस इस तरीके से हिलाते रहिएगा ताकि नीचे से दूध चिपके ना आपका। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। आम बासुंदी बनाना बहुत ही इजी है। ये बहुत ही जल्द और एकदम आसानी से बन जाने वाली रेसिपी है। ये देखिए हमारा एक चौथाई कप दूध उबल चुका है। अब मैंने इसमें दो इलायची पीसी हुई डाली है और केसर के वारे 10 से 12 मैंने इसमें डाले हैं। उसके अलावा तीन से चार बड़े चम्मच मैंने इसमें शक्कर डाली है और उसे अच्छे से मिक्स कर दिया है ताकि इलायची, केसर और शक्कर अच्छे से दूध में वापस मिक्स हो जाए। ये मैंने एक से दो मिनट तक उबाला है दूध को फिर से ताकि शक्कर अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए। इसके बाद मैंने दो आम लिए थे पके हुए, कोई भी आम लीजिए आप, आपके पास जो भी हो उसके टुकड़े कर लीजिए और उसे एक मिक्सी जार में डालकर बिना पानी या बिना दूध डाले उसको पीस लीजिए। यानी ये देखिए प्यूरी हो गई है, आम प्यूरी हो गई है। इसको मैंने दूध में डाल दिया है। दूध में जब आप आम की प्यूरी डालते हैं तब आप गैस की आंच एकदम स्लो कर दीजिएगा, वरना वो नीचे चिपक जाएगी कढ़ाई में। इसलिए गैस की आंच को धीमे कर दीजिएगा और उसे अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर दीजिएगा ताकि दूध और आम की प्यूरी एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और गैस को मीडियम फ्लेम पे मत कीजिएगा, उसे धीमे आंच पर ही दो तीन मिनट तक अच्छे से पकाइएगा आप। ये देखिए, ये हमारी आम बासुंदी बनकर एकदम तैयार है। मैंने गैस बंद कर दिया है। अब मैं इसे एक बाउल में निकाल लूँगी और उसे ठंडा होने दूँगी। उसके बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी दो तीन घंटे के लिए ताकि एकदम अच्छे से ठंडी हो जाए। ये देखिए, ये हमारी बासुंदी, आम बासुंदी एकदम ठंडी हो गई है और मैं इसे आपको सर्व करके बताती हूँ। आप इसे ज़रूर बनाइएगा, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।